तो हेलो दोस्तों, आज की video में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन से एक नया Gmail acount कैसे बना सकते हैं। तो video में बने रहिएगा दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो नीचे रेड कलर का आप लोगों को सब्सक्राइब का बटन दिखाई दे रहा होगा, आप उस पर सिंपली क्लिक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो आइए video को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग को चले जाना है अपने जहाँ पे भी है जीमेल पे। आपके फ़ोन में जहाँ भी जीमेल है आपको सिंपली उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे कोने पे थ्री लाइंस दिखाई दे रही होगी, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे कोने पे डॉट्स दिखाई दे रहा होगा, आपको इस डॉट्स पे सिंपली क्लिक करना है। इस डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे ऐड अकाउंट का ऑप्शन आ रहा होगा, आपको ऐड अकाउंट पे क्लिक कर देना है। ऐड अकाउंट पे क्लिक करते ही दोस्तों आप लोग को ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। अब यहाँ पे आपको गूगल पे क्लिक कर देना है। गूगल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग को थोड़ा सा वेट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आप लोग को ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा। और आपके पास पहले से जीमेल अकाउंट है तो आप अपना जीमेल अकाउंट डाल के यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट करके लॉगिन हो सकते हैं। लेकिन हमें एक नया जीमेल अकाउंट बनाना है तो उसके लिए दोस्तों आप लोग को यहाँ पे नीचे पे क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन आ रहा होगा कोने पे, यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। आप लोग को यहाँ पे फॉर माई सेल्फ पे क्लिक करना है। यहाँ पे फॉर माई सेल्फ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे नेम और लास्ट नेम डालने को दिखाई दे रहा है, तो आप लोग को सरनेम डाल देना है और अपना नाम डाल लेना है। तो मैं अपना नाम और सरनेम डाल के दिखा देता हूँ आप लोग को। तो यहाँ पे दोस्तों नाम और सरनाम डालने के बाद आप लोग को सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को एक नया ऑप्शन खुल के आ रहा है, यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ डाल लीजिएगा। तो चलिए मैं डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे जेंडर दिखाई दे रहा होगा, आप अपना जेंडर सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आप मेल है तो मेल सिलेक्ट कीजिए, फीमेल है तो फीमेल सिलेक्ट कीजिए। तो चलिए मैं मेल, मेल सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद आप लोग को यहाँ पे नेक्स्ट कर देना। तो नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं दोस्तों अब यहाँ पे आपको जीमेल बनाने के लिए यहाँ पे बोला जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों आप लोग को एक यूनिक जीमेल बनाना है जो कि यहाँ पे एक्सेप्ट कर सके। यानी अगर आप दोस्तों अपना नाम डाल के यहाँ पे सोचेंगे कि आप अपना सिंपली नाम डाल के आप नेक्स्ट कर देंगे तो जीमेल बन जाएगा, तो दोस्तों ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपके नाम से कितने नेम होंगे। तो इसलिए दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, कोई नाम डालना है, उसके बाद नंबर डालना है ताकि वो यूनिक हो, पहले से वो आईडी बनी ना हो इसमें। तो चलिए मैं आप लोग को डाल के दिखा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों मैंने यहाँ पे अपना नाम लिख लिया है, यहाँ पे कुमार लिख लिया। अब मैं आप लोग को यहाँ पे कोई नंबर डाल के दिखा देता हूँ। जैसे मैंने डाल दिया नाइन ज़ीरो नाइन ज़ीरो। अब मैं सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट करके दिखाता हूँ।
तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे नीचे लिखा हुआ रहा है, आ रहा है that user name is taken, मतलब ये यूज़र नेम पहले से किसी ने ले रखा है। तो हमको दूसरा नेम यूज़र डाल के देख लेते हैं। तो चलिए मैं आप लोग को यहाँ पे कोई दूसरा यूज़र नेम डाल के दिखा देता हूँ। सिंपली मैं यहाँ से आपको नंबर चेंज करके दिखा देता हूँ एक बार। तो यहाँ से मैं नंबर कोई दूसरा चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पे नंबर चेंज करने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पे फिर से नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को फिर से दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे फिर से वही ऑप्शन आ रहा है, दिस यूज़र नेम टेकन। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आपको सिंपली एक यूनिक नेम बना के दिखा देता हूँ जो कि एक्सेप्ट कर सके। तो पहले डाल देता हूँ मैं यहाँ पे कुमार, फिर कर देता हूँ करण, और यहाँ पे दोस्तों मैं कोई नंबर डाल लेता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने डाल लिया double one double five double one. अब मैं सिंपली इसको नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करते दोस्तों आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा ये यूनिक नेम एक्सेप्ट कर लिया है। तो अब यहाँ पे दोस्तों आप लोग को यहाँ पे पासवर्ड डाल लेना है। तो पासवर्ड में एक बार आपको दिखा देता हूँ डाल के। जैसे मैं आपको one two three four five six seven eight आप लोग को यहाँ पर डाल के सिंपली नेक्स्ट करके दिखाता हूँ। तो नेक्स्ट पे क्लिक करते ही दोस्तों आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे इसने पासवर्ड भी एक्सेप्ट नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों आप लोग को अल्फ़ाबेटिक भी यूज़ करना है, मतलब स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोग को यहाँ पे एक पासवर्ड बना के भी दिखा देता हूँ। तो सिंपली दोस्तों मैं यहाँ पे अपना नाम डाल देता हूँ। नाम डालने के बाद यहाँ पे एट द रेट, फिर यहाँ पे मैं डाल देता हूँ सेवन टू वन ज़ीरो। यहाँ पे सेवन टू वन ज़ीरो डालने के बाद मैं यहाँ पे सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करते दोस्तों यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा आप लोग को कि पासवर्ड भी एक्सेप्ट कर लिया है। अब यहाँ पे simply yes I am in पे क्लिक कर देना है। येस I am इन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पे आप लोग को दिखाई दे रहा होगा हमने जो Gmail acount बनाया था हम लोग को यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे दिखाई दे रहा है दोस्तों Kumar Karan double one double five double one करके जो हमने यूनिक जीमेल बनाई थी उसका जो जीमेल है वो क्रिएट हो चुका है। तब हम लोग को सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे I agree पे क्लिक कर देना है। सिंपली I agree पे क्लिक करते ही दोस्तों थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अब दोस्तों सिंपली हम लोग को यहाँ पे बैक चले जाना है। चलिए मैं आप लोग को बैक जाके दिखा देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों जैसे हम लोग बैक जाते हैं, बैक जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो हमारा Gmail acount हमने बनाया था उसी से हम लोग यहाँ पे इस वक्त लॉगिन है। तो दिखाई दे रहा होगा दोस्तों आप लोग को यहाँ पे जो हमने Gmail acount बनाया था उसी Gmail acount से हम लोग इस वक्त लॉगिन है। तो ऐसा करके दोस्तों आप लोग एक नया Gmail acount बना सकते हैं, वो भी अपने फ़ोन से आसान तरीके से। और मेरी दी हुई जानकारी आप लोग को अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगली video के साथ, तब तक के लिए बाय।